साइंस इयर 2016 का केंद्र रहे सागर और समुद्र। समुद्र विज्ञानियों ने जल के इन अथाह स्रोतों के सेहत पर ध्यान दिया। समुद्र विज्ञानी इस बात का पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि मौसम में बदलाव का समुद्री जीवन पर क्या असर होता है। रिसर्चरों ने समुद्र के लगातार बढ़ते तापमान के कारण ग्लोबल वार्मिंग की पुष्टि की है, लेकिन ऐसा एक दिन, हफ्ते या महीने में नहीं हो सकता। हेलगोलैंड द्वीप पर समुद्र विज्ञानी 100 साल से समुद्र के पानी के अंदर और बाहर नजर रखे हुए हैं। उसकी एक एक गतिविधि पर ध्यान दिया जा रहा है। देखिए कैसे कई सालों से इस बदलाव पर नजर रखी जा रही है।
Fahren jetzt zur, zur Dauermessstation.
हेलगोलैंड के हार्बर से रवानगी।
Ja.
ये हैं कारेन विल्टशर और उनकी साथी जो नॉर्थ सी में सैंपल लेने जा रही हैं। हालाँकि रवानगी पर समुद्र शांत दिखता है, लेकिन बाद में नाव काफी हिचकोले खाने लगती है और उसके साथ सवारियाँ भी। पहला सबक, समुद्र विज्ञानियों का समुद्र में जाने से पहले स्वस्थ होना जरूरी है और उनमें सहनशीलता होनी चाहिए। समुद्र में होने वाले बदलाव फौरन नहीं दिखते। हेलगोलैंड द्वीप के पास शोधकर्ता पीढ़ियों से नॉर्थ सी पर नजर रख रहे हैं।
14, 14,3. Wir messen Temperatur, weil wir hier schon seit 100 Jahren Temperatur messen.
हम यहाँ तापमान मापते हैं क्योंकि ये काम हम यहाँ सौ साल से कर रहे हैं।
Jeden Morgen äh, an der Oberfläche, so ein Meter tief war das in etwa, immer mit dem gleichen Thermometer tatsächlich.
हर सुबह सतह पर और एक मीटर नीचे, और सचमुच हमेशा एक ही थर्मामीटर से।
Ähm, und äh, es ist auch gut, dass wir das gemacht haben, weil die Temperatur ja stetig angestiegen ist.
और यह सही है कि हमने ऐसा किया है क्योंकि तापमान लगातार बढ़ता गया है।
रिसर्चर समुद्र की सतह पर तैरते प्लवकों की भी जांच करते हैं। गर्म पानी का मतलब है अंदर की दुनिया बदल रही है। पिछले सालों में डाइटम अलगी की मात्रा बढ़ती जा रही है।
Man sieht dieses Glitzern, ne?
इनकी जांच से समुद्र की स्थिति का पता चलता है।
Das ist aber richtig groß, ne?
धरती पर जीवन के लिए ये जानकारियां बहुत महत्वपूर्ण हैं।
Ohne unsere Ozeane, da hätten wir also ganz andere klimatische Bedingungen auf, auf dem Land.
हमारे समुद्रों के बिना जमीन पर मौसम का हाल एकदम अलग होगा, इसलिए यह समझना बहुत ज़रूरी है कि वे कैसे काम करते हैं, खासकर अब जबकि सब कुछ बदल रहा है, वातावरण बदल रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन बढ़ रहा है और ग्लोबल वार्मिंग हो रही है।
Und deswegen ist es so unglaublich wichtig zu verstehen, wie sie funktionieren. Insbesondere, wenn sich alles jetzt verändert und vor allen Dingen die Atmosphäre sich so verändert, ähm, um die Erde und wir diesen CO2-Anstieg haben und diese Erwärmung haben, dann muss ja der Ozean reagieren und wir müssen verstehen, wie der Ozean reagiert.
ऐसे में समुद्र में प्रतिक्रिया होगी और हम जानना चाहते हैं कि वह कैसी प्रतिक्रिया कर रहा है।
पानी का सैंपल लेना समुद्र विज्ञानियों के बहुत से कामों में से एक है। हम हेलगोलैंड की ओर वापस लौट रहे हैं। हिचकोले खाते जहाज से बाहर निकल पैर फिर से ठोस धरती पर हैं। दुनिया के इस अनूठे दीर्घकालिक रिसर्च प्रोजेक्ट के लिए लिया गया सैंपल लैब में पहुंच जाता है, लेकिन ये अकेला सैंपल नहीं है।
यहाँ दरवाजे के पीछे राज छिपा है। करीब 10 साल से यहाँ लगातार समुद्र का पानी पंप किया जा रहा है। गलियारे के आखिर में फेरी बॉक्स है।
So ein bisschen algig, würde ich mal sagen.
फेरी बॉक्स में एक ऑटोमेटिक मेजरमेंट सिस्टम छिपा है जो तापमान, खारेपन और पीएच वैल्यू को लगातार मापता रहता है और इससे रिसर्चरों को दिन रात या मौसम का फर्क भी पता चलता है।
Lass mal sehen. Oh ja, 4,6 Mikrogramm pro Liter. Das ist eine ganze Menge. Haben wir ja auch vorhin in den Proben gesehen.